जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Unique Gyan में। आज हम BA 5th semester political science अर्थात राजनीति विज्ञान पेपर फर्स्ट का Chapter 3 देखेंगे। इसके पहले हमने दो चैप्टर्स अच्छे थे देख लिए हैं, अगर आपने ना देखे हों तो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, हमारे चैनल पर विजिट कीजिए BA 5th semester political science paper first classes, जिसमें आपको सभी क्लासेस सिलेबस के साथ साथ उपलब्ध हो जाएंगी। और अगर आप PDF नोट्स इन सभी चैप्टर्स का चाहते हैं तो हमारे TELEGRAM चैनल को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर सभी क्लासेस आपको उपलब्ध हो जाएंगी। इस चैप्टर में हमें पढ़ना है उदारवाद लोकतंत्र की विचारधारा, जिसके बारे में हम अच्छे से देखेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि पूरा सिलेबस आपका यहाँ पर कराया जाएगा। तो चलिए देखते हैं उदारवाद लोकतंत्र आखिर होता क्या है। उदारवाद लोकतंत्र के बारे के बारे में सबसे पहले हम देखेंगे उदारवाद लोकतंत्र। उदारवाद लोकतंत्र वह व्यवस्था होती है जिसमें लोग सर्वोच्च शक्ति धारक होते हैं, वे ही सरकार बनाते हैं तथा समय-समय पर सरकार को परिवर्तित कर सकते हैं। अर्थात लोकतंत्र आपने पढ़ा ही होगा, लोकतंत्र किसे कहते हैं? To the people, for the people, from the people, अर्थात जनता के लिए, जनता के द्वारा और जनता का जो शासन होता है वही लोकतंत्र कहलाता है। अर्थात इसमें जो सबसे सर्वोच्च शक्ति किसके पास होती है? जनता के पास होती है। तो जनता जो है वही सरकार बनाती है। अगर जनता के हिसाब से वह सरकार कार्य नहीं करती है तो समय-समय पर सरकार को परिवर्तित भी कर देती है। यही उदार लोकतंत्र कहलाता है। लोग अपने राजनीतिक दलों तथा हित समूहों के द्वारा राजनीतिक व्यवस्था में भाग लेते हैं। सरकार जनमत के प्रति लगातार उत्तरदायी होती है। लोगों को विस्तृत अधिकार तथा स्वतंत्रता प्राप्ति होती है, जिन्हें संवैधानिक रूप से सुरक्षा प्रदान की जाती है। यह किसमें हो सकता है? बस उदार लोकतंत्र में ही यह व्यवस्था देखने को आपको मिलती है। आगे हम देखेंगे उदार लोकतंत्र की प्रमुख विशेषताएं क्या-क्या हैं। Main characteristics of the liberal democracy. उदार लोकतंत्र जो हमारा है उसमें क्या-क्या प्रमुख विशेषताएं पाई जाती हैं, इसमें हम सभी चीज़ों को अच्छे से देखेंगे क्योंकि विशेषताएं बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। विशेषताओं के जरिए ही आप पूरा उदार लोकतंत्र अच्छे से यहाँ पर समझ जाएंगे। तो चलिए एक्सप्लेन करके सभी विशेषताओं को हम यहाँ पर देखते हैं। पहली विशेषता है उदार लोकतंत्र में सरकार जनता की प्रतिनिधि होती है। जो सरकार होती है उदार लोकतंत्र में, वह एक प्रकार से जनता के प्रतिनिधि के रूप में कार्य करती है। यह लोगों द्वारा निर्वाचित की जाती है। विधान पालिका के सदस्य एक निश्चित अवधि के लिए लोगों द्वारा चुने जाते हैं। विधान राष्ट्रीय जनमत का प्रतिनिधित्व करती है तथा राष्ट्र के धन पर नियंत्रण रखती है। लोगों को मतदान अधिकार किसी जाति, धर्म, लिंग, भाषा, क्षेत्र, संपत्ति या संप्रदाय भेदभाव के समान रूप से प्राप्त होती है। अर्थात मतदान अधिकार में किसी प्रकार का आपको भेदभाव नहीं किया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि किसी अलग जाति का है, किसी अलग धर्म का या लिंग का, अलग भाषा के लोग हैं, अलग क्षेत्रीय लोग हैं, संपत्ति में ऊंच नीच है, मतलब किसी के पास अधिक संपत्ति है या कम संपत्ति है, सभी लोग एक प्रकार से मतदान देने का अधिकार सभी लोगों को प्राप्त है। कोई भी ऐसा नहीं है जिसे मतदान देने का अधिकार प्राप्त ना हो। 18 वर्ष से जो ऊपर हो जाते हैं वह मतदान देने के एक प्रकार से अधिकारी हो जाते हैं। वयस्क मताधिकार का सिद्धांत प्रचलित होता है, जिसके अधीन निश्चित आयु से अधिक के सभी स्त्री पुरुषों को मताधिकार प्राप्त होता है। तो हमारे जो देश है इसमें निश्चित उम्र कौन सी है जिसके ऊपर सभी लोग मत दे सकते हैं, तो वह है 18 वर्ष। 18 वर्ष से अधिक हो जाने पर कोई भी स्त्री पुरुष हो उसे मत देने का अधिकार प्राप्त हो जाता है। सरकार जनता के प्रति उत्तरदायी होती है तथा उसे अपनी प्रतिनिधि प्रकृति लगातार बनाए रखनी पड़ती है तथा समय-समय पर अपनी लोकप्रियता सिद्ध करनी पड़ती है। चुनाव द्वारा लोग सरकार को परिवर्तित कर सकते हैं। दूसरा हमारा क्या विशेषता है, उदार लोकतंत्र में लोगों को अपने विचार प्रकट करने की स्वतंत्रता होती है। जो हमारा उदार लोकतंत्र है उसमें जो जनता है वह अपने विचारों को एक प्रकार से प्रकट कर सकती है, लोगों को मतलब सरकार के सामने अपने विचारों को रख सकती है। उन्हें भाषण देने तथा विचार प्रकट करने, लिखकर या बोलकर दोनों प्रकार से मौलिक अधिकार प्राप्त हैं। वह लिखकर भी अपने विचारों को प्रकट कर सकते हैं, जैसे कि या बोलकर भी। जन प्रसार के साधन स्वतंत्र होते हैं, जनमत का निर्माण स्वतंत्रता पूर्वक होता है, प्रेस पर प्रतिबंध कम से कम होते हैं, लोगों को स्वेच्छा से अपने समूह एवं दल बनाने का अधिकार भी होता है। किसमें? उदार लोकतंत्र में। आगे हम तीसरी विशेषता देखेंगे उदार लोकतंत्र की। उदार लोकतंत्री व्यवस्था कार्यपालिका की भूमिका परिभाषित होती है। राजनीतिक कार्यपालिका नीति निर्माण एवं निर्णय निर्माण करती है तथा अस्थायी कार्यपालिका जो होती है अर्थात नौकरशाही सरकार की नीतियों तथा निर्णयों को लागू करती है। नौकरशाही निष्पक्ष होती है तथा राजनीतिक कार्यपालिका की अध्यक्षता में कार्य करती है। राजनीतिक कार्यपालिका अपने सभी कार्यों के लिए जनता तथा विधानपालिका के प्रति उत्तरदायी होती है। अगली हमारी विशेषता, चौथी विशेषता है, उदार लोकतंत्र में सीमित सरकार की धारणा निहित होती है। सरकार केवल उन्हीं शक्तियों का प्रयोग करती है जो संविधान उसे प्रदान करता है। अर्थात जो हमारी सरकार हो उस पर भी सीमित होता है, उसकी शक्तियां भी सीमित होती हैं। जो स-, जिस पद को जो शक्ति प्रदान है संविधान में उसी के अंतर्गत रहकर उसे कार्य करना होता है। यह सिर्फ उदार लोकतंत्र में ऐसा व्यवस्था देखने को आपको मिलता है। जिस ढंग से इन शक्तियों का प्रयोग सरकार को करना होता है वह भी निश्चित होती है तथा संविधान द्वारा निर्देशित होता है।
क्या-क्या उन्हें शक्ति प्राप्त है और उन शक्तियों का किस ढंग से प्रयोग कर सकते हैं, सभी चीज़ें संविधान के अनुसार ही चलती हैं। सरकार अपनी शक्तियों का प्रयोग मनमाने अत्याचारी ढंग से नहीं कर सकती। सरकार की शक्तियां परिभाषित होती हैं। सभी अंगों के परस्पर संबंधों का भी स्पष्ट वर्णन किया गया होता है। पांचवा हम देखेंगे, पांचवा हमारी विशेषता है उदारवादी लोकतंत्री व्यवस्था में सरकार की क्रियाओं पर सामाजिक एवं आर्थिक अवरोध तथा संतुलन होते हैं। ऐसा समाज में विद्यमान विभिन्न हित समूहों तथा अन्य सामाजिक आर्थिक संस्थाओं के द्वारा किया जाता है। इन्हें समाज में कार्य करने की स्वतंत्रता प्राप्त होती है। हित समूह सामाजिक आर्थिक संस्थाएं तथा राजनीतिक दल हित स्पष्टीकरण, हित समूहीकरण, राजनीतिक संचार, राजनीतिक समाजीकरण एवं भर्ती में प्रमुख भूमिका निभाते हैं। ये सरकार के नीति निर्माण तथा निर्णय निर्माण कार्यों को प्रभावित करते हैं। सभी निर्णय विशेषकर सामाजिक आर्थिक निर्णय सरकार द्वारा अकेले ही नहीं लिए जाते। हित समूह इस क्रिया में भागीदार बनते हैं। जो भी हमारे सामाजिक आर्थिक निर्णय होते हैं वह सरकार अकेले नहीं ले सकती है, उसमें भागीदारी हित समूह की भी होती है। अगला हमारा छठवां है, उदार लोकतंत्र में राजनीति में लोगों की भागीदारी का स्तर काफ़ी विशाल और ऊंचा होता है। सभी प्रकार के जनमत अथवा मत राजनीतिक प्रक्रिया में शामिल होते हैं। लोग केवल चुनावों में ही नहीं अपितु राजनीतिक प्रक्रिया के विभिन्न स्तरों में सक्रिय भूमिका निभाते हैं। शक्तियों का विकेंद्रीकरण होता है तथा सरकार के कार्यों में बहुत से लोग सक्रिय भागीदार होते हैं। सरकार के तीन अंगों में कार्यों का पृथक्करण होता है तथा शक्ति कभी भी किसी एक व्यक्ति अथवा संस्था के हाथ में केंद्रित नहीं की जाती है। उदार लोकतंत्र में क्या होता है, को किसी भी एक व्यक्ति के हाथ में या किसी एक संस्था के हाथ में पूर्ण शक्ति नहीं दी जाती है। तीन अंगों में कार्यों का पृथक्करण सत्तावाद तथा मनमाने रूप में शक्ति प्रयोग के विरुद्ध एक सुरक्षात्मक कदम होता है। विधान पालिका के दोनों सदन एक दूसरे पर रोक लगाते हैं। राजनीति में विद्यमान राजनीतिक दल एक दूसरे पर रोक लगाते हैं। विरोधी दल सत्तारूढ़ दल की नीतियों की लगातार आलोचना करते रहते हैं तथा वैकल्पिक नीतियां जनता के सम्मुख लिख रखते हैं। राजनीतिक व्यवस्था में दल निर्माण की स्वतंत्रता होती है तथा कम से कम दो राजनीतिक दल राजनीति में सक्रिय भूमिका निभा रहे होते हैं। समय-समय पर शासन सत्ता राजनीतिक दलों के पास होती है। अगला हमारा दो और विशेषता आपको हम बताएंगे, ध्यान से बस आप सुनते रहिए। एक प्रकार से किसी भी चीज़ की शक्ति क्या पावर है उदार लोकतंत्र में, इन्हीं सभी बातों को यहाँ पर बताया जा रहा है। उदार लोकतंत्र में लोग स्वतंत्र रूप में राजनीतिक शिक्षा प्राप्त करते हैं। वे स्वतंत्र तथा प्रत्यक्ष राजनीति समाजीकरण की प्रक्रिया द्वारा स्वाभाविक रूप में राजनीतिक संस्कृति को ग्रहण करते हैं तथा राजनीति में भाग लेते हैं।
उदार लोकतंत्र में राजनीतिक भर्ती सभी के लिए खुली होती है, लेकिन उसमें जो कुछ बातें बताई गई हैं उन सभी बातों का ध्यान देना होता है। आठवां है हमारा उदार लोकतंत्र के उपर्युक्त प्रमुख सात जो विशेषताएं आपको बताई गई उनमें से अन्य कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं, जैसे कि कानून का शासन हमारा उदार लोकतंत्र में, स्वतंत्र न्यायपालिका है, सचेत नगर पालिक नागरिकता है, सामाजिक आर्थिक राजनीतिक समानता है तथा लोक प्रभुसत्ता सिद्धांत है। ये सभी कुछ अन्य हमारी विशेषताएं हैं। कौन-कौन सी? जैसे कि कानून का शासन है, यहाँ पर कानून का शासन है। हमारी जो न्यायपालिका है वह एक प्रकार से स्वतंत्र रूप से कार्य करती है, सचेत नागरिकता है, सामाजिक आर्थिक तथा राजनीतिक समानता तथा लोक प्रभुसत्ता सिद्धांत है। इन विशेषताओं की उपस्थिति परंपरागत रूप से लोकतंत्र में विद्यमान होती है। लेकिन उदार लोकतंत्र तभी सफलता से कार्य कर पाता है जबकि लोग शिक्षित हों, अपने अधिकारों तथा कर्तव्यों के प्रति सचेत हों तथा समाज में आर्थिक समानता हो। अगर समाज में गरीबी, अशिक्षा, अज्ञानता, पिछड़ापन और रूढ़िवादिता, सांप्रदायिकता, क्षेत्रीयता, भाषावाद तथा संकुचित विचारों का प्रभाव हो तो उदार लोकतंत्र की सफलता तथा कुशलता अधूरी ही रह जाती है। क्योंकि जो हमारा समाज है उसमें गरीबी नहीं रहनी चाहिए, अशिक्षा नहीं रहना चाहिए, अर्थात सभी लोग शिक्षित रहने चाहिए, सभी लोग पिछड़ेपन में न रहें, वह उनके पास अधिक विकास हो सके, सांप्रदायिकता कम हो, क्षेत्रीयता ज़्यादा ना हो, मतलब अलग-अलग क्षेत्र ज़्यादा ना बटे, सब एक होकर रहें, भाषावाद ना हो, सब सभी भाषाओं का सम्मान करें। ये सब जब रहेंगे तो हमारा जो उदार लोकतंत्र है वह सफल नहीं हो पाएगा। लेकिन इन सभी को पूरा करना ही क्योंकि उदार लोकतंत्र का कार्य होता है। सरकार पर लगे अवरोध सरकार को कमज़ोर कर सकते हैं। योग्य नेतृत्व के अभाव तथा कमज़ोर एवं भ्रष्ट राजनीतिक दलीय व्यवस्था की उपस्थिति में भी उदारवादी लोकतंत्र ठीक प्रकार से कार्य नहीं कर सकता है। अगर हम बात करें उदार लोकतंत्र के लक्ष्य की बात, तो ऑब्जेक्टिव ऑफ लिबरल डेमोक्रेसी की बात अगर हम करें तो उसमें से सबसे पहला है कि नागरिक स्वतंत्रता। यहाँ के जो नागरिक हों, जहाँ पर उदार लोकतंत्र लागू होता है उसका पहला लक्ष्य होता है कि यहाँ पर नागरिकों को स्वतंत्रता एक प्रकार से मिले, वह अपनी बातों को रख सकें, अभी अभी अभिव्यक्ति रख सकें, जनता बनाने का उन्हें अधिकार हो, उन्हें मत देने का अधिकार हो, अनेक प्रकार की स्वतंत्रताएं उन्हें मौलिक अधिकार में भी दी गई हैं। अगला हमारा है कानून के सम्मुख समानता, मतलब कानून के सामने सभी लोगों को समानता दी जाए। जैसे कि कोई बड़ा आदमी हो वह मर्डर कर दे उसे कम सज़ा मिले, या छोटा आदमी कोई गरीब हो वह मर्डर कर दे उसे ज़्यादा सज़ा मिले, ऐसा नहीं होना चाहिए। जो सज़ा उस अमीर व्यक्ति के लिए हो, मान लीजिए मुकेश अंबानी अगर किसी का मर्डर कर देते हैं, जो सज़ा एक गरीब के लिए मर्डर करने पर हो वही सज़ा किसे देनी चाहिए? मुकेश अंबानी को भी देनी चाहिए, जो कि हमारे देश में लागू है। कानून के सम्मुख समानता, भ्रातृत्व अर्थात भाईचारा एक प्रकार से लक्ष्य होता है। अगला हम देखेंगे उदार लोकतंत्र के गुण की बात करें, merits of the liberal democracy. लोकतंत्र एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें जनता का शासन देखने को मिलता है। लोकतंत्र में ही आपने अब्राहम लिंकन का एक डिफिनीशन सुना होगा, to the people, for the people, from the people, अर्थात जनता के लिए, जनता का और जनता के द्वारा बनाया गया जो शासन होता है वही लोकतंत्र। लोकतंत्र में आप देख रहे हैं लोक और तंत्र, अर्थात लोगों का तंत्र, लोगों का जो शासन होता है वही लोकतंत्र कहलाता है। Democracy means a government of the people, अर्थात लोकतंत्र एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें जनता का शासन देखने को मिलता है। अगला गुण क्या है? सरकार के लिए सभी की इच्छाएं और विपदाएं समान हैं, अर्थात अगर कोई भी विपदा आए तो सभी लोगों को समान रूप से उसका प्रबंधन कराया जाए, सभी की इच्छाओं को समान रूप से पूरा किया जाए। Government is representative to the wishes and suffering of all. Third one is democracy reduces the danger of revolution. लोकतंत्र में विप्लव की संभावनाएं जो हैं वह घट जाती हैं। अगला गुण क्या है? भय रहित शासन व्यवस्था, क्योंकि शक्तियां किसी एक व्यक्ति के हाथ में केंद्रीभूत नहीं होती हैं। लोकतंत्र ऐसा होता है अगर जनता सरकार बनाए और वह जो सरकार बने अच्छे से कार्य नहीं करती है तो उसके पास इतनी शक्ति होती है कि जनता उस सरकार को बदल सकती है। तो इसलिए यहाँ पर किसी भी प्रकार का भय नहीं है कि कोई एक ही शासन करेगा और एक प्रकार से तानाशाही करने लगेगा, ऐसी कोई भी भय यहाँ पर नहीं रहता है उदार लोकतंत्र में। लोकतंत्र में जनता का राजनीतिक शिक्षण संभव है, जनता के एक प्रकार से राजनीति के बारे में ज्ञान मिलना संभव है। अगला है लोकतंत्र का नैतिक विकास की दृष्टि से भी अत्यधिक महत्व है। Democracy has an ethical value. ये था आपका चैप्टर जो कि आप हमने आपको बताया अच्छे से, Chapter 3। इसमें हमने आपको उदारवाद के बारे में बताया, उदारवाद लोकतंत्र की जो विचारधारा है उसके बारे में, उसकी विशेषताओं के बारे में, उसके गुणों के बारे में, सभी बातों को हमने आपको अच्छे से बताया। ये था आपका Chapter 3 जो कि यहाँ पर समाप्त होता है। अगला चैप्टर आपका जल्दी ही आएगा। वीडियो लाइक ज़रूर करें, कमेंट करके कोई भी क्वेश्चन हो आप पूछ सकते हैं, अपने दोस्तों के पास शेयर करें जिससे वह भी वीडियो लेक्चर्स का लाभ उठा सकें। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।